Phone pe account kaise banaye, how to create phonepe account, bank account add करने से लेकर UPI ID कैसे यूज़ करेंगे, QR code क्या होता है, ट्रांजैक्शन कैसे करनी होती है, फुल प्रोसेस में आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही phone pay account को बनाएंगे, एक्टिवेट करेंगे, प्लस कैसे आप यहाँ पे अपना UPI pin बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए आपको सिखाते हैं कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में phone pay account को बनाएंगे। हाँ तो भाई लोग, आप सभी को क्या करना है, phone pay account बनाने के लिए आप सभी यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखना चालू कर दें। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो कर रहा हूँ, जैसे जैसे चीज़ें मैं फॉलो करूँगा वही आपको फॉलो करनी है। तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली अपना जो है फ़ोनपे एप्लीकेशन के ऊपर चले जाएं एंड यदि आपने इसको अपडेट नहीं किया तो प्ले स्टोर पे जाएं एंड प्ले स्टोर पे जाने के बाद आप सभी यहाँ पे टाइप कर दें फ़ोनपे। तो जैसे ही आप सभी यहाँ पे फ़ोनपे टाइप करेंगे तो आपको यहाँ अगर इस एप्लीकेशन के अंदर कोई अपडेट आई होगी तो आप इसको अप टू डेट कर लेना, अदरवाइज नॉर्मली इसको ओपन करो। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इसको अपडेट करके रखा हुआ है, तो मैं फटाफट इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद आप सभी चेक करो, यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसका जो इंटरफेस देखने को मिल जाएगा यदि आप पहली बार इसको सेटअप करने जा रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको जो यहाँ पे शुरू से प्रोसेस जो है बताने वाला हूँ कैसे आप सभी इसको जो है डन करेंगे यदि आपको भी यहाँ पे अकाउंट नहीं बना हुआ है। देखो तो आपको क्या करना है, जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद आपके यहाँ पे एक प्रोफाइल देखने को मिल जाएगी टॉप साइड, या फिर जो है पहली बार अगर आप इस पे लॉगिन करेंगे तो आपको जो यहाँ पे इस तरीके से मोबाइल नंबर डालना है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताया जाएगा कि आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालें। जैसे आप सभी मोबाइल नंबर डालेंगे, मोबाइल नंबर आपको वही डालना है जो आपका बैंक अकाउंट में ऐड है, ठीक है। यानी कि दोस्तों जो बैंक अकाउंट में लगा हुआ है नंबर वो डालना है। उसके ऊपर आपको एक OTP जाएगा, OTP डाल देना है वहाँ पे नंबर में। Then आपको यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस आ जाएगा। नेक्स्ट प्रोसेस में आपको क्या करना है, इस तरीके से चेक करें, यहाँ पे मैं आपको मार्क करके दिखा देता हूँ। अभी आपका जो यहाँ पे प्रोसेस चालू होगा, यहाँ पे आपकी जो प्रोफाइल देखने को मिल जाती है इस तरीके से। टॉप पे देखो कॉर्नर में आपको एक प्रोफाइल देखने को मिल रही होगी, राइट, देखने को मिलेगी। इसी के ऊपर आपको करना है क्लिक, जहाँ पे मैंने आपको एरो शो किया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो अभी 10% काम ही हुआ है, जब आपने मोबाइल नंबर डाल के OTP डाल के किया था वो सिर्फ 10% हुआ है। अभी यहाँ पे 90% काम अब आपका मेन चालू होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने एरो किया हुआ आप सभी चेक करो, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। तो जैसे आप सभी इस पर क्लिक करेंगे अपनी प्रोफाइल पे, अभी आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपका यहाँ पे कोई भी बैंक अकाउंट ऐड नहीं है। तो सबसे पहले अपना जो है यहाँ पे अकाउंट बनाने के लिए फ़ोन पे, तो आपको जो यहाँ पे बैंक अकाउंट को ऐड करना होगा। आप सभी चेक करो, यहाँ पे देखो आ रहा है ऐड बैंक अकाउंट, यहाँ पे मैं आपको जो है मार्क करके दिखा देता हूँ। इस तरीके से चेक करो, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी ऐड बैंक अकाउंट, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे ऐड मनी वगैरह पे मत क्लिक करना है, जस्ट नॉर्मली आपको ऐड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। तो चलो मैं यहाँ पे फटाफट से ऐड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप सभी लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आपसे पूछा जाएगा कि आपको यहाँ पे काफ़ी सारे बैंक शो कर देगा, ठीक है। आपका नंबर आ जाएगा ऊपर, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है सेलेक्ट ए बैंक लिंक्ड विद, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा टॉप पे। यहाँ पे मैंने जो अपना ब्लर कर दिया, मैं आपको इस तरीके से दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको जो अपना मोबाइल नंबर दिखेगा, ठीक है, जो भी आपका बैंक में लगा होगा। एंड यहाँ पे आपको सर्च बार मिलेगा, ये देखो यहाँ पे सर्च बार मिला हुआ है एंड ये सारे जो है आपको बैंक्स मिल रहे हैं, राइट। तो अभी आपको क्या करना है, इस वाले सर्च बार पे हम कर देते हैं क्लिक, इस वाले पे, ठीक है।
यहाँ पे आपको सर्च बार मिल रहा है तो इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। यहाँ से आप जो अपने डायरेक्टली बैंक अकाउंट को जो है सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज आपको अगर यहाँ पे इस तरीके से नहीं करना है तो आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो भी आपको काफ़ी सारी बैंक्स की लिस्ट मिल जाएगी। तो इससे बढ़िया कि आप ढूंढोगे एक एक करके, तो इससे बढ़िया कि आप यहाँ पे डायरेक्टली सर्च कर लो। देखो यहाँ पे आपको सर्च बार मिला हुआ है, इस तरीके से यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं, ठीक है। ये वाला देखो, ओके, तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं। इस तरीके से जो भी आपका बैंक है वो आपको टाइप करना है। तो गाइस जैसे ही आप सभी अपना बैंक जो है यहाँ पे सर्च बार पे सर्च करेंगे, आप सभी को मैं शो कर देता हूँ एंड ये ऑटोमेटिकली आपको जो है सजेस्ट कर देगा जो भी आपका बैंक होगा। जैसे मैंने यहाँ पे बैंक ऑफ लिखा है, ऑटोमेटिकली इसने मेरा बैंक ऑफ इंडिया शो कर दिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो, ठीक है। तो आपको उस बैंक को सिलेक्ट करना है जिस भी बैंक अकाउंट में आपका खाता था, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप सभी चेक करोगे फाइंडिंग बैंक अकाउंट आ रहा है एंड इस तरीके से जो है ये लिंक हो गया। अभी आप कहोगे इतना ही होते हो गया काम, नहीं तो भाई लोग इतना होते ही आपका अभी काम जस्ट 50% हुआ है। जी हाँ, तो आप ये मत सोचना कि बस लिंक हो गया काम हो जाएगा, हम यहाँ पे यूपीआई और पेमेंट चालू कर देंगे, नहीं, अभी आपका और भी काम करना है। यहाँ पे अपना सेट यूपीआई पिन भी बनाना है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे चेक करो, यहाँ पे account had been successfully added हो गया है। अब आपको यहाँ पे एक देखने को मिलेगा, मेरे में यहाँ पे यार रीसेट पिन, क्योंकि मैंने ऑलरेडी अकाउंट बनाया था। आपको यहाँ पे आएगा क्रिएट पिन, ये वाला देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो इस तरीके से यहाँ पे मेरे में रीसेट पिन आ रहा है, आपके में आएगा यहाँ पे क्रिएट पिन। पिन ये है कि जैसे कि आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, कोई ट्रांजैक्शन करोगे, किसी को पैसा भेजोगे तो आपको कोड डालना होता है, वो कोड आप यहाँ पे बनाओगे। अब ये किसी को बताना मत, ठीक है। तो आप जो यहाँ पे क्रिएट पिन पे क्लिक करना, क्लिक करने के बाद आप सभी चेक करो, यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा डेबिट कार्ड एंड जो एटीएम कार्ड होता है उसकी आपको यहाँ पे डिटेल डालनी है। तो एटीएम कार्ड का आपको यहाँ पे क्या क्या डालना है आप सभी चेक करो। सबसे पहले last digits of your card, यानी कि दोस्तों जो आपका एटीएम कार्ड है ना, जो बैंक से मिला हुआ, उसके जो लास्ट के 6 नंबर हैं, लास्ट वाले सबसे पीछे, वो 6 नंबर यहाँ पे डालने हैं। एंड उसके साथ वैलिड अप टू जो आपकी वहाँ पे मंथ और एक्सपायरी दी जाती है, यानी कि दोस्तों आपको वहाँ पे महीना और जो है यानी कि साल वो भी दिया होता है नीचे, आप देखना, वो दोनों यहाँ पे डालनी है। चलो मैं यहाँ पे वो भी डाल देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे आप जो है ट्रांजेक्शन करना चालू करेंगे एंड ये कैसे आपका पिन बनेगा, ठीक है। मैं तो जैसा गाइस आप सभी यहाँ पे चेक करो, मैंने अपनी डिटेल जो यहाँ पे डाल दी है एंड अब आपको यहाँ पे एक बटन देखने को मिल जाएगा प्रोसीड। जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी ठीक से डिटेल डाल देना एंड प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड के बटन पे क्लिक करेंगे, अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा यहाँ पे अपना जो है क्रिएट कर लो, यानी कि दोस्तों एंटर 6 डिजिट बैंक OTP। तो आपको यहाँ पे जो एक OTP आएगा वो आपको डाल देना है। देखो यहाँ पे गाइस आपको OTP आएगा आपके नंबर पे, वो आपको यहाँ पे OTP enter कर देना है। चलो मैं यहाँ पे अपना OTP भी डाल देता हूँ, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आ रहा है बटन, इसके ऊपर कर दो क्लिक। तो जैसे आप क्लिक करोगे अब आएगा एंटर 4 डिजिट ATM pin. आपका जो ATM pin है वो आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। जो ATM card की आपने डिटेल डाली थी ना, अब उसी ATM card की जो आपने 4 नंबर जो होते हैं पिन, वो आपको डालना होगा, ठीक है। भाई लोग जो आपको ATM card मिला था बैंक की तरफ से, वहाँ पे उसका पिन भी होता है, ATM pin, ठीक है। जहाँ से आप पैसा निकालते हो तो वहाँ पे उसका ATM pin भी होता है, आपको पता ही है, ठीक है। वो आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो वहाँ पे डिटेल डालनी थी जो मैंने आपको भी बताई है, ठीक है, लास्ट के 6 नंबर है। उसके बाद दोस्तों उसको एक्टिवेट करने के लिए अब आपको ATM pin डालना है अपना, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे अपना ATM pin डाल देते हैं, चलो मैं अपना ATM pin डाल देता हूँ, उसके बाद दोस्तों मैं आगे का प्रोसेस बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही ATM pin डाल देंगे उसके बाद दोस्तों वो आपको ATM pin डालना है। तो मैं यहाँ पे फटाफट से अपना डाल देता हूँ एंड उसके बाद दोस्तों अब आएगा यहाँ पे आप सभी चेक करो, जैसे आप ATM pin डाल देते हैं अब बारी आती है यहाँ पे आपको लिखा आएगा सेट UPI pin. जी हाँ दोस्तों, आपको एक बार जो यहाँ पे ATM pin डालना, उसके बाद दोस्तों ऑटोमेटिकली आप गौर करो लिखा हुआ आ जाएगा सेट 4 डिजिट UPI pin. अब यही UPI pin जो है आप जैसी कोई ट्रांजेक्शन करेंगे, किसी को पैसा भेजेंगे, किसी से पैसा लेंगे या फिर किसी को भेजेंगे, ट्रांजेक्शन जो भी करेंगे, रिचार्ज करेंगे, तो आपको ये UPI pin डालना होगा, तभी आपका जो पैसा कटेगा आपके फ़ोन से, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, वो UPI pin ध्यान से बनाना। अब देखो ये ऐसा कंफ्यूज मत होना कि यार जो मेरा यहाँ पे ATM का पिन है वही रख लूँ, आप रख सकते हो, बट आप याद रखना आपका जो ATM pin है वो अलग चीज़ होती है एंड यहाँ पे जो आपका 4 डिजिट का ये UPI pin बनेगा ये अलग होगा फ़ोनपे का, ठीक है। ध्यान रखना आपको इस चीज़ का, क्योंकि जो ATM card वो एक अलग चीज़ हो जाएगी आपका एंड ये जो एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए ये UPI pin अलग हो जाएगा आपको, ठीक है। जैसे कि आप ATM card use करते हो तो उसका पिन अलग होता है ना, ठीक उसी तरीके से फ़ोनपे को यूज़ करने के लिए भी भाई ये कोड होगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे फटाफट से अपना कोई एक कोड बना लो, मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। मैंने I hope आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पे मैं अपना बना लेता हूँ, ठीक है। एंड दोबारा डालना आपको, इसी को कंफर्म करना है, यानी कि दो बार आपको यही सेम डालना है, अलग अलग मत डालना UPI pin, ठीक है। तो इसको कंफर्म करने के लिए देखो यहाँ पे लिखा हुआ आया था ना कंफर्म, कंफर्म करने के लिए दोबारा से सेम वही डालना UPI pin. आप सभी चेक करो यहाँ पे। हाँ तो गाइस अब आप सभी चेक करो, यहाँ पे मैं प्रोफाइल पे चला जाता हूँ एंड आप सभी चेक करो यहाँ पे इस तरीके से मेरा जो यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। ये देखो यहाँ पे इस तरीके से, ये देखो, ओके। तो आपका यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है, UPI pin बन चुका है। एंड अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपको UPI ID कैसे एक्टिवेट करनी है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके बैंक अकाउंट देखने को मिलेंगे आपकी प्रोफाइल में जो आपने बैंक अकाउंट ऐड किया है, इसी बैंक अकाउंट पे आपने करना है क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे स्क्रॉल डाउन करो तो आपको एक ऑप्शन मिलेगी UPI IDs। जी हाँ दोस्तों, तो आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपकी जो बैंक अकाउंट की जो है ना सारी UPI ID show कर देगा। टोटल 3 UPI ID show करेगा। तो आपको क्या करना है, एक्टिवेट के बटन के ऊपर क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, तो जैसे आप एक्टिवेट के बटन पे क्लिक करेंगे वैसे ऑलरेडी जो है एक्टिवेट हो जाती है, बट एक्टिवेट आ रहा हो बटन तो आप एक्टिवेट कर देना। एक्टिवेट करने के बाद अब आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे बैक चले जाओ एंड यहाँ पे देखो छोटा सा लिखा हुआ आएगा UPI ID and QR code भी लिखा हुआ आएगा। तो आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे आपकी UPI ID show कर देगा एंड यहाँ से आप अपनी UPI ID को शेयर कर सकते हैं किसी से पैसा लेने के लिए। एंड यदि आप अपनी UPI ID किसी को देना चाहते हैं कॉपी करके तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है इस तरीके से UPI ID का यहाँ पे एक्टिवेट करेंगे एंड आपको UPI ID भी मिल चुकी है। एंड यहीं से आप जो अपना QR code को भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। एंड कोई भी ट्रांजेक्शन करनी हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, मैं आके आपको बता देता हूँ, ठीक है। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.